नमस्कार, मेरा नाम है सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Talash TV. इस वक्त पूरे देश में जो है वो राम मंदिर को लेकर चर्चा है, जो आगामी 22 जनवरी को जो है प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम होना है। उसी संबंध में हम कुछ चर्चा करने के लिए एक व्यक्ति के साथ हैं जो गढ़वा के एक प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं। उनका नाम है डॉक्टर कुलदेव चौधरी। डॉक्टर कुलदेव चौधरी जो हैं वो निषाद समाज संगठन के महर्षि वेद व्यास परिषद के प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष हैं। चौधरी जनरल हॉस्पिटल के संस्थापक हैं, चिकित्सा पदाधिकारी हैं सीएससी रंका गढ़वा जिला के। उसके बाद संस्कार भारती के जिला संरक्षक भी हैं और बामसेफ के जिला उपाध्यक्ष भी हैं। इतने सारे पदों पर ये आसीन है, इतने सारे पदों को एक साथ संभाल रहे हैं। ऐसे व्यक्ति के साथ हम बैठे हुए हैं और जो राम मंदिर का जो मुद्दा है, जो अभी होने वाला है प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम, राम की जो बातें चल रही हैं चर्चा, उस पर हम लोग कुछ बात इनसे और इनके विचार को जानेंगे। बिल्कुल ही निष्पक्ष भाव से ये सारी बातें करेंगे। हम लोग समाज में एक सौहार्द उत्पन्न करने के उद्देश्य से इस तरह के इंटरव्यू कार्यक्रम चला रहे हैं और सर चूँकि समाज सेवा से भी जुड़े हुए हैं, इसलिए इनसे हम बात करें। सबसे पहले सर स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आ, सर सबसे पहले पूछना चाहेंगे कि पूरे देश में जो माहौल चल रहा है इतना अच्छा कि चलिए प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम हो रहा है, दीपोत्सव भी मनाने की योजना हो रही है कि भाई दीपावली जैसा मनाया जाएगा, आपको कैसा उत्साह महसूस हो रहा है? चूँकि आप देखिए दो दो कितने संस्थानों से जुड़े हुए हैं, कुछ संस्थान तो खैर दो विचारधाराओं के हैं, लेकिन फिलहाल आप सबसे पहले बताइए कि कैसा आपको लग रहा है इसको देखकर।
चलिए सर्वप्रथम आपको और आपकी टीम को बहुत बहुत धन्यवाद। और काफ़ी सकारात्मक मुद्दा को लेकर के आप हमारे बीच आए, मुझे काफ़ी खुशी हो रही है। और एक तरफ कहा जाए कि जिस तरह का सवाल है, काफ़ी विवादास्पद विषय है, लेकिन मैं हर विषय को सकारात्मक लेता हूँ, सकारात्मक बात करता हूँ, इसलिए मुझे कोई दिक्कत नहीं है। अभी जो आगामी 22 जनवरी को कार्यक्रम है, हमें लगता है कि एक सही पहल है। और हमेशा किसी भी विषय को लेकर के अगर जब आप पॉजिटिव सोचेंगे तो उसका रिजल्ट भी अच्छा निकलता है।
अच्छा, आपका जो आप दो संस्थान से जुड़े हैं जैसा आपने बताया है, एक संस्कार भारती के जिला संरक्षक भी हैं और बामसेफ के जिला उपाध्यक्ष भी हैं। दोनों दो विचारधाराओं वाली संस्था है, इसमें कैसे सामंजस्य होगा? राम मंदिर वाला जो मामला है वो तो संस्कार भारती वाला मामला हो जाता है, एक बामसेफ है वो दूसरी विचारधारा के है, ऐसा कैसे है?
देखिए, हमारा प्रयास होता है कि चाहे जो भी संगठन है, सबका विचारधारा अलग-अलग हो सकता है, हम सीखने का प्रयास करते हैं। संस्कार भारती के बीच जाते हैं, वहाँ भी कुछ सीखने को मिलता है। बामसा बामसेफ के बीच जाते हैं, वहाँ भी कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। तो विचारधारा अलग हो सकता है, आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप कैसे अपनाते हैं। हमें किसी से कोई समस्या नहीं है। संस्कार भारती वाले भी जो विषय चुनते हैं या जिस कदम पर आगे बढ़ रहे हैं, वहाँ भी मुझे अच्छा लगता है। जब बामसेफ संगठन के बीच जाता हूँ, उनका भी जो विचारधारा या जो सोच है, वहाँ भी अच्छा लगता है। तो विचारधारा अलग अलग हो सकता है तो सबसे पहले हम लोग तो इंसान हैं और इंसानियत की बात करते हैं। तो जब भी मैं किसी भी संगठन से जुड़ता हूँ, जो भी विचारधारा हो, मैं एक ही सोच के साथ आगे बढ़ता हूँ कि मैं मानव हूँ, मानवता का हाल जानता हूँ, इंसानियत के रास्ते पर चलना चाहता हूँ। तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है किसी संगठन से।
हम्म
और जो आपका दीपोत्सव की बात है तो ये तो सकारात्मक चीज़ है।
हम्म
अगर हम अपने घर में जब दीप जलाएँगे या किसी संस्था में दीप जलाएँगे तो समाज में तो असर पड़ेगा ही अच्छा मैसेज जाएगा।
हम्म।
तो कोशिश करनी चाहिए कि अगर इस तरह का काम हो रहा है तो उसमें साथ देना चाहिए।
अच्छा सर, जैसे आप बोले कि इंसान है, इंसानियत की बात करनी चाहिए। भगवान श्री राम जो थे तो उनसे आप क्या सीख ले लेना चाहेंगे या लोगों को क्या बताना चाहेंगे? राम के पूरे जीवन चरित्र से, उनके चरित्र से किन बातों को आदमी को अपनाना चाहिए, इस बारे में कुछ बताइए।
देखिए, भगवान श्री राम को मर्यादा पुरुषोत्तम ऐसी नहीं बोला जाता है। कहीं न कहीं उनके अंदर जो गुण था, हम सबको एक सही मार्गदर्शन के रूप में लेना चाहिए। उनके जीवन में कई कठिनाई भी आई, कभी खुशी का भी पल आया, तो जीवन का ये हिस्सा है सुख दुख का। तो उससे हम लोग प्रेरित होते हैं कि आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपके साथ सुख हो दुख हो, धैर्य के साथ आगे बढ़ना चाहिए। और भगवान राम ने भी यही किया, कहीं ना कहीं उनके साथ परेशानी भी हुई, कहीं उनको बहुत मान सम्मान भी मिला। तो सुख दुख को झेलते हुए अगर आगे बढ़े तभी सबके दिल में राम है और मर्यादा पुरुषोत्तम कहलाए।
अच्छा, आपसे अब कुछ पॉलिटिकल क्वेश्चन भी हम पूछेंगे। जो राम मंदिर का जो मुद्दा है उसमें कांग्रेस जो है जनरली वहाँ जाने से इनकार कर रही है कि भाई हम इस तरह के या जो कार्यक्रम हो रहा है वो धर्म के आड़ में बीजेपी जो है कहीं ना कहीं राजनीति कर रही है, ऐसा कांग्रेस का कहना है, बहुत लोगों का विचार है। इस संबंध में आपका क्या मत है? आप क्या सोचते हैं कि क्या धर्म के के आड़ में लेकर जो है वो बीजेपी राजनीति कर रही है या कि सब कुछ ठीक है?
देखिए, सबसे बड़ी बात कि मैं राजनीति से जुड़ा नहीं हूँ, इसलिए राजनीति विषय पर तो बहुत कुछ नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि चाहे कांग्रेस हो, बीजेपी हो या अन्य पार्टी हो, जाति धर्म पर राजनीति होनी ही नहीं चाहिए।
अगर राजनीति करना है तो आप विकास के नाम पर करें, रोज़गार के नाम पर करें, शिक्षा स्वास्थ्य के नाम पर करें। तो जो आम जनता है उसे और क्या चाहिए? आस्था तो मंदिर में भी है, मस्जिद में भी है, चर्च में भी है, गुरुद्वारा में भी है। अलग अलग लोग हैं, सबका आस्था अलग अलग है। तो उस किसी भी धर्म को और किसी भी धर्म, धार्मिक स्थल को राजनीति से जोड़ कर नहीं देखना चाहिए। तो हमें लगता है कि अगर मंदिर को लेकर के कोई नहीं जाना चाह रहा है तो यहाँ पर गलत है, जाना चाहिए। आज मंदिर बना है, कल मिल करके मस्जिद भी बनाना चाहिए। जब हम हिंदुस्तान में रह रहे हैं, यही एक हिंदुस्तान की धरती है जहाँ सभी जाति धर्म के लोग रहते हैं और एक मानवता के साथ रहते हैं, एक दूसरे को सहयोग करके रहते हैं। तो आज अगर मंदिर बन रहा है तो किसी को बुराई या बुरा नहीं लगना चाहिए। कल के दिन में अगर अन्य धर्म का भी अगर गुरुद्वारा बनता है, चर्च बनता है, मुस्लिम, तो भी आपत्ति नहीं होनी चाहिए। आस्था है, आस्था का स्थल है, सबको एक साथ मिल करके जाना चाहिए। हम कोशिश करेंगे कि भाई गुरुद्वारा भी जाएं, चर्च भी जाएं, मस्जिद भी जाएं, सब धर्म स्थल है। ईश्वर तो एक ही है, रूप अलग अलग है। तो हमें लगता है कि इस पर ज़्यादा कुछ नहीं सोचना चाहिए। हाँ, अगर राजनीति करना है तो फिर आप विकास, रोजगार, स्वास्थ्य, शिक्षा, बहुत सारे मुद्दा है, उस पर करना चाहिए और इसमें जाना चाहिए।
अच्छा, एक बात और बताइए, आप अक्सर कभी कभी देखते हैं आपको, आपके कार्यक्रम होते हैं या आपके न्यूज़ मीडिया में जब भी आते हैं तो पॉलिटिकल रूप से भी आप एक्टिव नज़र आते हैं जैसे, तो क्या आगे राजनीति में आने का आपका विचार है खुल करके, क्या आपका सोच है आगे?
देखिए, अभी तो फ़िलहाल मैं सरकारी पद पर हूँ, राजनीति से जुड़ा विषय पर कोई काम नहीं करता हूँ। लोगों को लगता होगा कि अगर काम कर रहे हैं, राजनीति से जुड़े हुए हैं, राजनीति से जुड़े हुए व्यक्ति सीधे तौर पर बोलता है कि मैं खास पार्टी से जुड़ा हूँ या पार्टी के लिए काम कर रहा हूँ। अभी तो मैं समाज सेवा का क्षेत्र चुना हूँ। एक सरकारी पद पर रहते हुए सर समाज सेवा बहुत मायने रखता है कि सभी लोग अपने अपने काम से लगे हुए हैं, अपने घर परिवार में सब समय बिता रहे हैं। लेकिन मैं यहाँ पर लोगों को संदेश देना चाहता हूँ कि आप जो भी काम करें उसमें से पाँच परसेंट दस परसेंट समय निकाल करके समाज हित में कदम बढ़ाना चाहिए। समाज हित में कार्य करने की ज़रूरत है। अगर लोग अपने हित के लिए सोचेंगे केवल, तो समाज का या देश का भला नहीं होगा। मैं भी चाहूँगा तो मैं डॉक्टर हूँ, मेरी वाइफ भी डॉक्टर है, हम लोग आपस में मिल करके केवल अपने घर में खुश रह सकते हैं। खुशियाँ बांटने से मिलती है। तो हम लोग अपनी खुशी के साथ दूसरे को खुशी बांटना चाहते हैं, लोगों को बढ़ाना चाहते हैं। जैसा कि अभी आप बता रहे थे कि निषाद समाज का जो संगठन महर्षि वेद व्यास परिषद, मैं प्रदेश कार्यकारी अध्यक्ष हूँ। ये लोगों का प्यार है कि आज इस पद से आज हमें मतलब आसीन करवाए हैं लोग।
और उसके पीछे कारण है कि मैं लगातार, चाहे सुख हो दुख हो, किसी भी पल शामिल होने का प्रयास करता हूँ। तो आज निषाद समाज की बात है, क्योंकि लोग बोलते हैं कि आपका घर जब सही होगा तो परिवार सही होगा, परिवार सही होगा तो फिर आप समाज के बीच जाएंगे, जब समाज को सही कर लेंगे तो फिर आप अन्य समाज में जाएंगे, जब आप सभी लोगों को एक साथ ले लेंगे तो देश और राज्य हित में भी आप काम करेंगे। तो हमारा प्रयास है धीरे धीरे लोगों के बीच जाना और एक सकारात्मक रूप से काम करना।
हम्म,
और मैं किसी विषय को निगेटिव भी नहीं लेता, कौन क्या बोल रहा है, क्या सोच रहा है, उस पर ध्यान नहीं जाता है।
हम्म,
और बिल्कुल अभी राजनीति, और देखिए राजनीति कहने से ऐसा नहीं है कोई भी व्यक्ति राजनीति कर सकता है, राजनीति करना कोई गलत नहीं है।
हम्म,
और ऐसे भी तो आजकल आम आदमी भी अपने मन में कुछ न कुछ राजनीति से जुड़ाव रखता है। जानकारी आप देखेंगे कहीं जब कोई बैठक करता है, आपस में लोग चर्चा करते हैं, तो कुछ बात हो न हो लेकिन राजनीति से जुड़ा हुआ बातचीत होने लगता है।
ये राजनीति बात आ जाती है। हाँ हाँ।
जानकारी रहनी चाहिए, क्योंकि हमारा भी तो वोट देने का अधिकार है। कोई चुनाव लड़े न लड़े किसी भी पद के लिए, लेकिन वोट देना तो अधिकार है।
हम्म,
तो जब तक जानकारी नहीं होगी कि राजनीति में क्या चल रहा है, देश में क्या चल रहा है, तो वोट भी तो सही कहाँ।
वोट भी सही कैसे देगा?
तो राजनीति का समय जब आएगा तो कोई भी व्यक्ति आगे बढ़ सकता है, लेकिन फ़िलहाल मैं अपना सरकारी कार्य कर रहा हूँ और समाज सेवा का क्षेत्र, मेरी कोशिश है कि सबसे पहले सामाजिक जो समस्याएं हैं उससे निपटने और जुड़ने का, समस्या का हल करने का प्रयास करना है।
हम्म हम्म
और जिस तरह से आपस में जब लोग मिल करके आ, कोई भी समस्या को हल जब करते हैं तो बहुत खुशी मिलती है।
हम्म
राजनीति बिल्कुल अलग विषय है, अगर आगे कोई नहीं जानता है। अभी जहाँ है वहाँ की बात कर रहे हैं कि हम लोग एक सरकारी पद पर हैं, समाज सेवा से जुड़े हुए हैं। राजनीति का समय जब आएगा तो फ्यूचर, भविष्य कोई देखा नहीं है।
हम्म
हो सकता है कि मेरे किस्मत में होगा तो मैं आ भी सकता हूँ, लेकिन अभी फ़िलहाल तो ऐसा कुछ बात नहीं है।
हम्म।
तो मिला जुला करके अभी राजनीति की बात नहीं करूँगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। हाँ, बहुत से मुद्दों पर चर्चा हुई, राम मंदिर पर हुई, इसके साथ साथ निषाद समाज और बाकी चीज़ पर भी चर्चा हुई। इसी तरह की बातें आपसे फिर दोबारा हम कोशिश करेंगे कि किसी मुद्दे पर करें। आपसे बात करके अच्छा लगा। हमको आशा है कि हमारे Talash TV के दर्शकों को भी ये इंटरव्यू जो है वो काफ़ी अच्छा लगेगा।
बहुत बहुत धन्यवाद। मैं जाते जाते एक बात ज़रूर बोलूँगा कि न हिंदू बुरा है न मुसलमान बुरा है, जिसके दिल में बुराई है वह इंसान बुरा है। तो कोशिश करनी चाहिए कि जो जाति धर्म है उसको बिल्कुल अलग करके एक इंसानियत के रूप में, एक इंसान के रूप में आगे बढ़ने की ज़रूरत है, एक दूसरे को सहयोग करने की ज़रूरत है। हम जिस धरती पर रहते हैं और जो एक हमारा मुख्य विषय संविधान है, संविधान बहुत कुछ सिखा कर जाता है। जैसे आप बामसेफ की बात कर रहे थे तो एक तरफ हम लोग धर्म की बात करते हैं संस्कार भारती से, तो बामसेफ में जो संविधान के बारे में सिखाता है, जब मैं बामसेफ के बीच जाता हूँ तो सिर्फ वो किसी की बुराई नहीं करता है, वो संविधान की बात करता है कि संविधान में जो चीज़ भी शामिल किया गया है, अगर आप सही से पढ़ लेंगे, संविधान ही एक ऐसा विषय है या, या एक माध्यम है कि अगर आप पढ़ लिख लेंगे तो आप उचित स्थान पर बैठेंगे, उचित मार्ग पर चलेंगे, आपको कोई बिगाड़ नहीं सकता है।
हम्म।
और यह देश जाति धर्म से नहीं चलती है, ये संविधान से चलती है।
संविधान से।
तो आपको आस्था है तो आप मंदिर भी जाइए, मस्जिद भी जाइए, चर्च और गुरुद्वारा भी जाइए, लेकिन अगर आगे बढ़ना है तो पढ़ना होगा। शिक्षा बहुत ज़रूरी है। शिक्षा ही एक ऐसा माध्यम है कि आप पढ़ लिख करके आगे बढ़ेंगे। और जब तक आपको संविधान की जानकारी नहीं है, आप कहीं भी जाइए, कहीं ना कहीं आपको चोट खाना पड़ेगा। लेकिन जब संविधान के बारे में जानकारी होगी तो आप अपनी बात को रख सकते हैं, आपका अधिकार क्षेत्र है। तो निश्चित तौर पर एक ज़रूर मैसेज देना चाहता हूँ कि आप सब करें, लेकिन संविधान की जानकारी रखना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
बहुत बहुत धन्यवाद।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। और इसी के साथ हम Talash TV का यह कार्यक्रम यहीं समाप्त करते हैं। अगर हमारा यह कार्यक्रम अच्छा लगा होगा तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।